लो यार फाइनली हमारा घर कंप्लीट हो चुका है और भाई देखो कितना लुक प्यारा, कितना प्यारा लुक दे रहा है। फर्स्ट ही सीरीज में हम लोगों ने इतना प्यारा घर बना दिया, वो भी तब जब हमारे पास रिसोर्सेज की इतनी कमी थी, ना स्टोन था ना वुड था, कुछ भी नहीं था, बट अपने दम पे पूरा का पूरा सिर्फ एक सीरीज में इतना प्रॉपर हाउस बना दिया। तो आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी Minecraft survival series. ये सीरीज तुम लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है क्योंकि इस सीरीज में मैं सब कुछ नेक्स्ट लेवल बनाऊंगा।
एंड ये
वीडियो के इंट्रो में तुम लोगों ने मेरा हाउस तो देख लिया होगा कितना नेक्स्ट लेवल। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी Minecraft की survival series.
तो था।
और यहाँ पर मेरा ब्रांड न्यू वर्ल्ड क्रिएट हो रहा है जिसके अंदर मैं अपनी सीरीज कंटिन्यू करने वाला हूँ। तो चलो देखते हैं अपने को स्पॉन कहाँ पर मिलने वाला है। तो देखो यार भाई स्पॉन तो कोई खास नहीं मिला, पता नहीं कहाँ पेड़ों के बीच में डाल दिया है। और सामने की साइड एक आइस बायोम है, बहुत सही, उसके साइड में सब चारों ओर ट्रीज ही ट्रीज देखने को मिल रहे हैं। आसपास कहीं भी मुझे कोई विलेज तो नजर नहीं आ रहा है। देखो यार मैं जो अपना घर बनाता हूँ तुम लोगों को पता होगा, हर सीरीज में मैंने अपना घर एक विलेज के पास ही बनाया है। इस सीरीज में भी हम लोग अपना घर विलेज के पास ही बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ से उतरते हैं और चलते हैं कोई विलेज ढूंढने।
तो
चलो वहां से तो मैं उतर गया नीचे। और अब सबसे पहले जो Minecraft सर्वाइवल प्लेयर को एक करनी चाहिए वो है भैया वुड काटना और वुड से अपने टूल्स बनाना। तो वो बेसिक काम है अगर तुम लोग सीरीज स्टार्ट करते हो। सबसे पहले तुम लोगों को वुड काटना है जो कि मैं भी काट रहा हूँ। एंड हाँ, अगर तुम लोगों के पास वुड है प्रॉपर, अपने टूल्स है, एंड उसके साथ साथ तुम लोग तीन शिप मार के अपना एक बेड बना लेते हो, तो समझ जाओ कभी भी तुम लोगों को survival series में प्रॉब्लम नहीं होने वाली। चलो काफी सारा वुड कलेक्ट कर लिया तुम्हारे भाई ने, फटाफट से सबसे पहले बना लेते अपनी प्यारी क्राफ्टिंग टेबल। बट उसके लिए अपने को वुडन ब्लैंक चाहिए, तो वो कलेक्ट करने के बाद कुछ स्टिक्स एंड एक क्राफ्टिंग टेबल, ये सारी चीज़ें हम लोग बना लेंगे। एंड ये सब चीज़ें बनाने के बाद अपने कुछ छोटे मोटे टूल्स बना लेंगे जिनकी हम लोगों को ज़रूरत पड़ने वाली है अपनी इस सीरीज़ में, यानी कि अपने इस सर्वाइव करने वाले सफ़र में। तो यहाँ पे मैंने एक एक्स बना ली, एक पिक एक्स बना ली, मतलब सॉरी दो एक्स बना ली, दो पिक एक्स बना ली, क्योंकि यही दो चीज़ें हैं। हम लोग अगर किसी मॉब को मारेंगे तो हम लोग एक्स से मार सकते हैं, इतना बड़ा इशू नहीं होता, डैमेज हल्का फुल्का कम पड़ेगा क्योंकि अपने पास वुड की एक्स है। अगर यही एक्स आयरन की हो तो तुम लोग स्वॉर्ड से ज़्यादा डैमेज अपनी एक्स से दे सकते हो। चलो जल्दी से कुछ एनिमल्स मार लेते हैं जिनको मारने के बाद अपने को थोड़ा बहुत खाने का इंतजाम हो जाएगा और उसके साथ साथ अपने को तीन शिप मारनी पड़ेगी जिससे अपना बेड का इंतजाम हो जाएगा। फिर फटाक से ढूंढना स्टार्ट करते हैं विलेज। तो चलो अपने पास खाने का इंतजाम हो चुका है, बट वूल अभी तक मुझे व्हाइट वाली एक ही मिली है, बाकी तीन शिप मैंने मारी है, बट बाकियों की जो वूल का कलर है वो चेंज है, तो हम लोग उनसे बेड नहीं बना सकते। और दो तीन शिप ढूंढते हैं जिससे हम बेड बना सकते। तो चलो अपने को एक शिप और मिल गई, उसको भी हम लोगों ने मार दिया है। अपने पास टोटली दो वूल हो चुकी है और खाने के भी काफ़ी सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब एक शिप और मेरे को चाहिए थी, बट मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत आगे जा ही रहा। एक शिप और मिल गई, मैंने वो भी मार दी और साइड में देखा तो भैया मैं विलेज तक पहुँच चुका था। एक विलेज मेरे सामने आ गया था जो कि बड़ा प्यारा विलेज लग रहा था। अब देखो सीरीज के अंदर विलेज मिल जाना यही बहुत बड़ी बात है। विलेज छोटा मिले या बड़ा मिले, बस विलेज मिल जाए, क्योंकि विलेज मिलने के बाद अपने को एक तो सोने वोने में दिक्कत नहीं होती। ये समझ लो भाई विलेज ना यहाँ का होटल है, हम लोगों को रहने के लिए एक प्रॉपर जगह मिल जाती है तो दिक्कत नहीं होती। तो मैं गया फटाफट से विलेज में और विलेज में जाने के बाद सारे के सारे घर एक एक करके हम लोगों ने छाने के किसकी चेस्ट के अंदर क्या क्या सामान। पर विलेज में मुझे टोटली दो चेस्ट मिली, जिसमें से एक चेस्ट के अंदर सिर्फ लेदर का एक आर्मर था, मतलब बूट्स और चेस्ट प्लेट थी, इतना कुछ खास नहीं था, पूरा आर्मर भी नहीं था। उसके बाद एक चेस्ट और हम लोगों को मिली, बट उस चेस्ट के अंदर से अपने को टोटली एट एप्पल मिल गए और फोर ब्रेड्स मिल गए, जो कि मुझे बहुत इंपॉर्टेंट चाहिए थी। मेरा हंगर बार देखो कम हो रखा है भाई। अब रात हो चुकी थी तो आज की रात हम लोगों ने सोचा कि चलो विलेजर्स के यहाँ पे ही आज की रात स्टे करी जाए, क्योंकि अपने लिए Minecraft का एक होटल है। तो यहाँ पे आज की रात हम लोगों ने विलेजर्स के घर में उनके बेड पे बिताई और इसी के साथ हम लोगों का एक और दिन स्टार्ट हो गया। बट दिन स्टार्ट होने का मतलब ये नहीं था कि हम लोगों का काम खत्म हो गया। हम लोगों को सबसे पहले अपने लिए एक प्रॉपर हाउस
बनाना था और इसके लिए हम लोगों को एक प्रॉपर अच्छी सी जगह देखनी थी।
बट उससे पहले मुझे मिल गया एक आयरन गोलम, और आयरन गोलम का मिलना तुम लोगों को पता है अपने को बहुत सारा आयरन तो नहीं, बट हाँ छः चार या पाँच मैक्सिमम तुम लोगों को आयरन मिल सकता है। तो यहाँ पे फटाफट से इसको मार दूंगा। देखो ये अटक गया था नीचे, पता नहीं इसको क्या हो गया था, विलेजर साइड में आ गया था इसलिए अटक गया, मतलब ये मेरे को मारना ही नहीं पा रहा। तो हमने कहा चलो भैया इसको ऐसे ही निपटाते हैं। और देखो इसके चक्कर में मेरे पास जितने भी मेरे पास वुड के टूल थे ना, वो सारे के सारे टूट गए थे और विलेजर वहाँ से हट गया, वो तब भी ऊपर नहीं आ पा रहा था। बट फाइनली अपने को आयरन मिला, और आयरन भी थोड़ा मोड़ा नहीं भाई, पांच आयरन मिल गया अपने को, लिटरली स्टार्टिंग में पांच आयरन मिला। और देखो यहाँ पे बहुत सारे वीट के स्टैक है, बट मैं इनको नहीं उठाने वाला हूँ क्योंकि यार मैं नहीं चाहता विलेजर्स का सामान चुराऊँ। वैसे चुराऊंगा तो तुम लोगों को पता लगेगा मैंने अभी क्यों नहीं चुराया। तो सबसे पहले वो अपना मेन काम करते हैं अपने घर के लिए एक प्रॉपर लोकेशन ढूंढना।
तो मुझे एक जगह मिल भी गई और ये जगह मुझे इसलिए पसंद आई क्योंकि भाई जस्ट सामने हमारे विलेज है और यहाँ पे एक दो ट्री है। उसके अलावा भाई पूरा का पूरा एरिया प्लेन पड़ा है, तो अपन यहाँ पे आराम से अपना एक घर बना सकते हैं, कोई इशू नहीं होने वाला। तो जल्दी जल्दी मैं इन ट्रीज को करता हूँ कट एंड तुम लोगों को पूरा प्रॉपर एरिया दिखाता हूँ। ट्रीज को कर लिया है हम लोगों ने कट एंड जल्दी से बनाते हैं अपने लिए एक चेस्ट, क्योंकि चेस्ट की अपने को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि मेरे इन्वेंट्री में बहुत सारा सामान है और मुझे घर बनाने के लिए बहुत सारा सामान लाना पड़ेगा, जिसके लिए मुझे एक चेस्ट तो चाहिए। देखो चेस्ट बनाना बहुत इंपॉर्टेंट था, तो फाइनली मैंने एक चेस्ट बनाई और उसके अंदर अपना सारा का सारा सामान रख दिया। अपने पास सिर्फ खाने पीने का थोड़ा सामान रखा और ये एप्पल वगैरह भाई मैं भी यहीं पे रखने वाला हूँ, क्योंकि जब मैं माइनिंग करूँगा, माइनिंग करने के बाद गोल्ड निकाल के इन एप्पल को गोल्ड से मैं गोल्डन एप्पल बना दूंगा, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं। नॉर्मल एप्पल इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं होंगे जितना ज़्यादा पावरफुल गोल्डन एप्पल होता है, और खासकर गोल्डन एन्चार्टेड एप्पल जो कि भाई नेक्स्ट लेवल होता है, वो तुम लोगों को एक्स्ट्रा सेवन या सिक्स हार्ट दे देता है। तो उससे तुम लोगों को अगर किसी चीज़ से फाइट वगैरह लेने जाते हो या एंडर ड्रैगन को डिफीट करने जाते हो तो इतना प्रॉब्लम नहीं होती। तो अब देखो ये है वो प्रॉपर एरिया, यहाँ पे तुम लोग देखो, यहाँ पे मैं बनाऊंगा अपना घर। इस एरिया में इधर मैं अपना घर बनाऊंगा। सामने की साइड तुम लोगों को विलेज देखने के लिए मिलेगा, जो कि अभी बारिश हो रही है उसकी वजह से नहीं दिख रहा। तो इधर हमारा विलेज है और पीछे की साइड हमारे कुछ पहाड़ हैं, जहाँ पर अगर मैं माइनिंग वगैरह करूँगा तो मैं वहाँ पर जाके माइनिंग वगैरह कर सकता हूँ। वहाँ पर केव वगैरह भी अच्छी खासी मिल जाएगी। बट उससे पहले भाई ये बारिश हो रही थी तो किसी तरह बारिश रुकवाना था, तो जल्दी जल्दी मैं जाके सोता हूँ किसी विलेजर के घर में। उसके बाद ये बारिश करवाते हैं बंद, स्टार्ट करें अपने घर को बनाना।
तो फाइनली एक और नया डे और आज के दिन हम लोग अपना घर बनाने वाले हैं। अब देखो घर एक ही दिन में तो नहीं बन जाएगा, क्योंकि सबसे पहले घर के लिए सबसे मेन काम है सारा सामान कलेक्ट करना। वो सामान क्या होने वाला है,
बहुत सारा वुड, बहुत सारा स्टोन, ये सब दोनों चीज़ें सबसे मेन है मुझे अगर अपना प्रॉपर एक तगड़ा हाउस बनाना है। लाइक विलेजर के घर तो तुम लोग देख सकते हो छोटे छोटे घर से इन्होंने बना रखे हैं, बट इनके घर में वो बात नहीं है जो मेरे घर में होगी। तो फिलहाल मेरे पास जो वूल है वो मैं यहीं पे छोड़ के चला जाता हूँ, क्योंकि मुझे बाद में अपने घर बनाने में काम आएगी। तो फटाफट से जितनी ज़्यादा मैं वुड कलेक्ट कर सकता हूँ उतनी ज़्यादा वुड कलेक्ट करता हूँ। स्टैक के स्टैक मेरे को वुड चाहिए होगी मेरा घर प्रॉपर बनाने के लिए। और उसके बाद भी भाई मैं जितनी कलेक्ट करके लाऊंगा कुछ नहीं बनता, घर बनाते बनाते अगर वो कम पड़ गई तो फिर मेरे को और वुड कलेक्ट करने जानी पड़ेगी। एंड सेम ऐसे ही बहुत सारा स्टोन भी चाहिए, एंड सेम उसी के साथ अगर स्टोन कम पड़ गया तो भाई फिर से स्टोन माइनिंग करने जाना पड़ेगा। तो तुम लोग समझ सकते हो, तुम लोगों को फर्स्ट टाइम में तो यही काम करना है भाई अगर सीरीज स्टार्ट कर दो, क्योंकि भाई तुम लोगों को स्टे करने के लिए एक जगह तो चाहिए अपने वर्ल्ड के अंदर, और अब वो जगह अपना एक प्रॉपर खुद का हाउस ही हो पाता है। तो एक हाउस तो सबसे पहले तुम लोगों को बनाना ही पड़ेगा। तो चलो फटाफट से मैं जितने ज़्यादा वुड हो सके उतने ज़्यादा वुड कलेक्ट करता हूँ।
तो तुम्हारा भाई बहुत सारी वुड कलेक्ट करके आ गया। उसके साथ साथ मेरे पास बहुत सारे ट्री के सैपलिंग्स भी थे, तो मैंने सोचा क्यों ना उनको अपने घर के आसपास ही लगा दिया जाए, क्योंकि भाई इतना मैं घर बनाऊंगा इतने ये जो ट्रीज़ हैं वो अपने ग्रो हो जाएंगे, और अगर मुझे आगे और ज़्यादा वुड
ज़रूरत पड़ती है तो भैया मैं घर के आसपास से ही सारे के सारे ट्रीज से सारा का सारा वुड कलेक्ट कर पाऊंगा। और ये एक बहुत अच्छा डिसीजन भी रहा मेरा, वो क्यों वो तुम लोगों को आगे पता लगेगा। तो यहाँ पे फटाफट से मैंने सारे के सारे सैपलिंग्स लगा दिए जितने भी मैं लगा सकता था। ये सब होने के बाद भैया मैं सारा का सारा सामान रख लेता हूँ अपनी चेस्ट में, मतलब जो मेरे पास एक्स्ट्रा सामान था, लाइक मेरे पास कुछ एप्पल्स थे उनको रख लेता हूँ, और भी छोटे मोटे सामान था, और जितना भी वुड अपने पास बच रहा था वो सब ले लेता हूँ अपनी पॉकेट में। यानी कि अब जो मेन काम है वो सारा का सारा वुड का है, क्योंकि अब मैं घर को पूरा प्रॉपर बनाना स्टार्ट करने वाला हूँ। और फर्स्ट सीरीज़ में मैं जो घर बनाऊंगा, तुम लोगों ने वैसे स्टार्टिंग के इंट्रो में तो देख ही लिया होगा, कैसा लग रहा था नीचे कमेंट करके बताना, वो पूरा घर तुम लोगों के सामने ही बनाने वाला हूँ। तो बस जल्दी जल्दी से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एंड आगे आने वाली सीरीज़ में और भी बहुत सारी तगड़ी चीज़ें आने वाली हैं, लाइक तुम्हारा आयरन फार्म या फिर एक्सपी फार्म, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग फ्यूचर में इस सीरीज़ के अंदर बनाने वाले, बट तुम लोगों का सपोर्ट सबसे मेन है, तो वो कर दो यार।
आयरन
तो घर बनाने के लिए भैया मुझे चार बाय चार की एक पूरी की पूरी प्रॉपर लाइन बनाना पड़ेगा। ये समझ लो मुझे एक स्क्वायर बनाना पड़ेगा, और उस स्क्वायर के अंदर भैया मैं अपना पूरा का पूरा घर को खड़ा करने वाला हूँ। तो फटाफट से एक प्रॉपर स्क्वायर बनाते हैं एंड निपटाते हैं इस काम को।
अब करते हैं अब सबसे मेन काम इस सबको लकड़ी से भरने का, यानी कि भाई वुडन ब्लैंक से ये जितना भी मैंने चारों ओर की बाउंड्री बनाई इसको कवर कर देना है मुझे, क्योंकि मेरा जो घर होगा उसकी जितने की भी नीचे बाउंड्री होगी वो सारी की सारी, मतलब जो फ्लोर होगा वो सारा का सारा जो होगा वो वुड का मैं बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे फटाफट से सबको कवर करता हूँ एंड दिखाता हूँ तुम लोगों को।
चलो फाइनली अपनी बाउंड्री कंप्लीट हो चुकी है पूरी वुड से। अब सबसे मेन काम आता है पिलर खड़े करना, और पिलर खड़े करना देखो ये समझ लो जो पूरा घर बनेगा ना उसका कैसा स्ट्रक्चर होगा वो तुम्हारे पिलर्स पे निर्भर करता है। तो पिलर तुम लोग जितने अच्छे चाहो उतने, मतलब ज-, जैसे चाहो वैसे तो तुम्हारी मर्जी है, बट अगर तुम लोग सेम घर बनाना चाहते हो
तो भाई तुम लोग ये पूरा का पूरा मैं जो घर बना रहा हूँ देखो कैसा कैसे मैं बना रहा हूँ, वैसे तुम लोग सेम बना सकते हो। और ये घर लिटरली बहुत मज़ेदार है, तुम लोगों को बहुत पसंद भी आने वाला है, अंदर से भी मैं दिखाऊंगा एंड में। तो चलो फटाफट से सारा काम निपटाता हूँ, जल्दी जल्दी दिखाता हूँ मैं। वेल, तो फाइनली हम लोगों का इतना काम निमट चुका है। अब हमारा जो मेन काम है यानी कि सेकंड काम है, उसके लिए हम लोगों को स्टोन लगने वाला है और स्टोन मैं थोड़ा सा भी लेके नहीं आया हूँ, तो फटाफट से मुझे चलना पड़ेगा कुछ पिकैक्स वगैरह बना के स्टोन कलेक्ट करने। तो जल्दी से करते हैं स्टोन कलेक्ट, जितना ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टोन लगने वाला है इस घर को बनाने में। एंड ये घर लिटरली एक दिन में नहीं बना, मेरे को उसको बनाने में अगर Minecraft के डेज के हिसाब से बात करूँ तो टोटली बीस दिन लग गए होंगे पूरा घर कंप्लीट करने में। एंड ये एक सीरीज में मैंने तुम लोगों को अपने बीस दिन की जर्नी दिखा दी है, लिटरली सोच सकते हो भाई बीस दिन की जर्नी। तो चलो फटाफट से मैं यहाँ पे पिकैक्स वगैरह मैंने बना ली और चलते हैं फटाफट से कोल माइनिंग करने।
तो आ चुके हैं हम लोग
सारा स्टोन माइन करने के लिए और फटाफट से करते हैं स्टोन को माइनिंग। जितना ज़्यादा हम लोग स्टोन माइनिंग कर पाएंगे उतना ज़्यादा बढ़िया, क्योंकि देखो ये घर ना दो फ्लोर पे मैं बनाने वाला हूँ और दोनों फ्लोर को मैं कवर करने वाला हूँ स्टोन से, और वो भी ऐसे वैसे स्टोन से नहीं, मेल्ट वाले स्टोन से, ताकि उससे लुक थोड़ा अच्छा आएगा। बाकी हम लोग चाहें तो नॉर्मल स्टोन से ही बना सकते हैं, बट नॉर्मल स्टोन से उतना प्यारा लुक नहीं आता जैसा लुक तुम लोग अगर स्टोन को स्मेल्ट कर लोगे, मतलब अपने फर्नेस में डाल के उसको स्मेल्ट कर लोगे, उसके बाद तुम लोग उसके जो ब्लॉक बनेंगे उनसे अगर अपने घर बनाते हो तो वो लिटरली एक तो मजबूत भी होगा, उसके अंदर जल्दी से कुछ हो नहीं पाने का, और भाई जो क्रीपर वगैरह है वो थोड़ा मतलब कम डैमेज हो, होता है उससे घर। अगर तुम लोग नॉर्मल स्टोन लगाते हो तो नॉर्मल स्टोन से थोड़ा ज़्यादा डैमेज हो जाएगा, बट हाँ चांसेस होते हैं अगर क्रीपर थोड़ा दूर फटता है तो इतना डैमेज नहीं होगा जितना डैमेज इन वाले से होगा। ये वाले एकदम से उड़ जाएंगे हवा में। तो फटाफट से आज की रात सो जाते हैं क्योंकि रात हो गई स्टोन माइनिंग करते करते, बट अभी के लिए मैं सो नहीं पा रहा हूँ क्योंकि अभी शायद सनसेट ही हुआ है। तो इतना मैं फटाफट से क-, बना लेता हूँ फर्नेस। फर्नेस की बहुत ज़रूरत होगी क्योंकि अब अपने को मेल्ट करना है सारे के सारे स्टोन। तो यहाँ पर रखते हैं अपना फर्नेस, और मुझे भाई माइनिंग करते हुए बहुत सारा कोल भी मिल गया तो कोल लगाते हैं, और यहाँ पे सबसे पहले तो अपने लिए खाना पका लेते हैं थोड़ा सा, एंड आज की रात को यहीं पे बिताते हैं।
तो इसी के साथ गुड मॉर्निंग गाइस, और स्वागत है तुम्हारा Minecraft survival series के एक और ब्रांड न्यू डे में। तुम्हारा जो खाना पकाने के लिए रखा था वो हम लोग रख लेते हैं, बट I think एक फर्नेस अपने लिए काफ़ी नहीं रहने वाला, क्योंकि अपने को अभी जितने अपने स्टोन है उनको भी मेल्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ एक और फर्नेस बना लूँ और उसके अंदर स्टोन रख दूँ, बाकी सब में भैया फिर यहाँ पे इसको पूरा कवर करना पड़ेगा, then तब जाके अपना थोड़ा घर का लुक आने वाला है। तो फटाफट से इस काम को निपटाते हैं और मैं एक और फर्नेस बनाऊंगा। भाई यहाँ पे जितना खाना हुआ है वो खाना ले लेते हैं एंड एक फर्नेस और तैयार करते हैं। चलो यार यहाँ पे हमारा एक और फर्नेस मैं तैयार कर रहा हूँ एंड एक फर्नेस और आने के बाद अपना काम थोड़ा आसान हो जाएगा, अब कोई इशू नहीं है। अब एक में हम लोग आराम से अपने जितने भी स्टोन्स है वो पकने के लिए डाल देंगे बट इतना ये पकेंगे इतना मैं क्या करूँगा वो समझ नहीं आ रहा। तो चलो मैं थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करता हूँ आसपास का एरिया। और इधर भी हम लोगों ने स्टोन डाल दिया, अब दोनों साइड हमारे स्टोन पकड़े हैं आराम से, और मैं एक्सप्लोर करता हूँ थोड़ा बहुत एरिया।
तो गाइस यार मैं थोड़ा बहुत एरिया एक्सप्लोर करने आया था और यहाँ पे देखो मुझे क्या मिला। अब इसको क्या बोलते हैं मुझे तो पता नहीं, बट मैं तो इग्लू ही बोलूँगा। तो यहाँ पे भाई मुझे इतना पता है, मैंने एक वीडियो में देखा था, यहाँ पे एक सीक्रेट रास्ता होता है जहाँ पे जाके हम लोगों को विलेजर को बचाना होता है। विलेजर को कैसे बता बचाते हैं देखो वो तो मुझे नहीं पता। तो यहाँ पे देखो ये एक सीक्रेट रास्ता है, इसके नीचे पूरी लैडर वगैरह लगी होंगी। तो यहाँ पे ट्रैप डोर है, ट्रैप डोर को करते हैं ओपन एंड चलो इस रास्ते पर चलते हैं फटाफट से एंड देखते हैं भाई नीचे कितने विलेजर्स हैं। और ये देखो भाई कितना ज़्यादा गहरा है, वाह भाई इतना ज़्यादा गहरा। और यहाँ पे एक सही विलेजर है और एक ज़ॉम्बी विलेजर है, मुझे इसको बचाना है। और यहाँ पे मुझे एक गोल्डन एप्पल मिल गया और उसके साथ साथ एक मेरे को मिल जाएगा पोशन भी।
पोशन।
पोशन भी यहीं होता है, बट ये देखो ये हमारा नॉर्मल विलेजर, हमें इसको ऐसा बनाना और पोशन यहाँ होगा। ओके एक पोशन यहाँ पे पड़ा है तो अपने पास पोशन भी अपने को मिल गया, पोशन ऑफ वीकनेस, एंड इसको रख लेते हैं आप लोग अपने पास। उसके साथ साथ अब देखो मेरे पास इतना टाइम तो नहीं है कि मैं इस विलेजर को यहाँ पे बचाने बैठूंगा, फिर कभी अगर फ्यूचर में टाइम लगा तो हम इसको ज़रूर बचाएंगे, बट अभी के लिए मैं सिर्फ ये जो पोशन वाली मशीन है इसको लूँगा और यहाँ से निकलूँगा।
चलो यहाँ पे मैंने अपना सब कुछ सामान ले लिया है, जो जो मुझे यहाँ से चाहिए था वो सारा सामान तुम्हारे भाई ने ले लिया है। अब फटाफट से चलते हैं वापस अपने घर की तरफ। यहाँ पे मैं आ जाता हूँ ऊपर।
एंड चलते हैं वापस अपने घर की तरफ। अब मुझे उम्मीद है भैया यहाँ पे मेरा घर पे जितने भी मैंने अपने सारे के सारे मेल्ट होने के लिए लगाए थे स्टोन, वो सब मेल्ट हो चुके होंगे इतनी देर में। बट I think यार मुझे एक ग्लिच ऐसा ही पता है, मतलब एक ग्लिच नहीं है, शायद Minecraft का रूल है, तुम लोग कमेंट्स में मुझे बताना। अगर मैं अपने घर के पास दूर आ जाता हूँ कोई भी चीज़ मेल्ट होने के लिए लगाने के लिए, तो वो चीज़ I think melt नहीं होती, वो तभी होगी जब मैं उसके पास होगा। और इधर देखो भाई अपने पास सैंड बायोम भी है, तो ये सही है, अपने को सैंड की कभी कमी नहीं होने वाली। बट सबसे पहले तो हम लोग निकलते हैं अपने घर, बाद में करते हैं सारा काम।
वेल ऑल राइट गाइस, यहाँ पे आ चुका हूँ मैं फाइनली अपने घर के पास में और देखते हैं हमारा जितना भी
स्टोन वगैरह है वो मेल्ट हुआ होगा या नहीं। अब तुम लोग कहोगे मेरे हाथ में तो है स्टोन, अब ये भाई मैंने पहले जो थोड़े बहुत मिले थे उनसे मेल्ट किया था, बट यहाँ पे ज़्यादा नहीं हुआ, सिर्फ एक में ग्यारह और एक में बारह। बट अपना इतना काम हो जाएगा कि इससे हम लोग थोड़ा बहुत तो कर लेंगे काम, मतलब अब पीछे का जितना भी हिस्सा है वो सब हम लोग इससे कर सकते हैं बंद।
चलो इससे फटाफट से अपने स्टोन के ब्लॉक बना लेते हैं मेल्ट हुए हुए स्टोन से। तो फटाफट से यहाँ पे सिर्फ चार ही बनेंगे। अच्छा नहीं चार नहीं भाई, थर्टी सेवन बन गए, मैं डर ही गया, मैंने को इतना कम, ऐसे तो भैया मेरे को पता नहीं कितने सारे लाने पड़ेंगे। और थोड़ी बहुत बनाएंगे ये वाली वॉल।
थोड़ी बहुत हम लोग बना लेंगे स्टोन की फेंसेस और इसके साथ अपना काम कंप्लीट। अब फटाफट से चलते हैं एंड अपने घर को डेकोरेट करना स्टार्ट करते हैं।
तो चलो अब यहाँ पे भैया मैं सिर्फ एक एक लाइन लगाने वाला हूँ। तुम लोग कहोगे एक एक लाइन मतलब, तो देखो मैं बताता हूँ, नीचे की तरफ हम लोग सिर्फ एक एक लाइन से कवर करेंगे। मतलब मैं जो बनाना चाह रहा हूँ ना वो थोड़ा यूनिक है, तुम लोग देखना, तुम्हें देख के ज़रूर अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे सिर्फ फटाफट से एक एक लाइन कंप्लीट करते हैं। और यहाँ पे I think एक गलत लगा दिया मैंने यार, इसको फटाफट से तोड़ते हैं और वापस से सेम इसी तरह एक एक लाइन और करते हैं। अब इसके ऊपर हम लोग क्या करेंगे, देखो मैं जो बनाना चाहता हूँ वो दिखाता हूँ। इसके ऊपर हम लोग एक एक ब्लॉक और रखा एंड यहाँ पे ऊपर अगर हम लोग ये लगाएंगे तो देखो ये अच्छा नहीं लग रहा, ये पूरा का पूरा बंद हो गया। तो मैं ऐसा नहीं करने वाला, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मतलब मैंने करके देखा था बट मुझे पसंद नहीं आ रहा था। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको तोड़ेंगे बीच वाली लाइन को तोड़ेंगे और इसके ऊपर सिर्फ एक एक लगाएंगे, समझ रहे हो? मतलब तुम नहीं समझोगे, चलो मैं तुम लोग करके देखो यार मैं ऐसे बोल रहा हूँ, यहाँ पे एक एक रखा, उसके बाद में सीधा यहाँ पे फेंसेज लगाएंगे, जितनी हम लोग फेंसेज लगा सकते हैं।
तो
तो यहाँ पे फेंसेज लगाने के बाद अपना इतना काम कंप्लीट। देखो इस टाइप की हमारी वॉल हो जाएगी, एक फ्लोर, उसके बाद में दूसरा, मतलब फ्लोर तो नहीं बोल सकते, हाँ वॉल थोड़ी यूनिक लगेगी इससे। एंड सबसे ऊपर मैं लगाने वाला हूँ वुड वाली फेंसेस, तो उससे ना ये पूरा का पूरा एक तरीके से समझ लो ऊपर की साइड एक तुम्हारी विंडो टाइप हो जाएगी, जिससे हवा भी घर के आर पार होती रहेगी।
ऑलराइट गाइस, अपना इतना काम कंप्लीट हो चुका है, अब कोई इशू नहीं। यहाँ पे ये गलत लग गया था तो मैं इसको यहाँ पे तोड़ देता हूँ, तो इसको अपने साथ ले लेते हैं वापस से। एंड इतना काम अपना कंप्लीट हो चुका है। देखो पूरा का पूरा नीचे का एरिया तुम्हारे भाई ने कंप्लीट कर लिया और भूख भी लग गई, तो फटाफट से खाते हैं खाना। एंड अब यहाँ पे हमारी मेन गेट की बात आती है, हमारा गेट कहाँ पे आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं थोड़ी बहुत वुड लूँगा, वुड के बनाऊँगा कुछ, मतलब वुड फेंसेस बनाऊंगा ताकि हम लोग अपने घर के ऊपर लगा सके। बट उससे पहले हम लोग मेन गेट देख लेते हैं, मेन गेट हम लोग किधर रखने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं एक बार काउंट कर लेता हूँ सारी की सारी चीज़ें लगाते हैं अपना मेन गेट।
यहाँ पे मैंने काउंट कर लिया है, तो यहाँ पे जो हमारे बीच के दो हैं, इन दो की जगह भाई हम लोग अपना गेट लगाने वाले हैं। बाकी ऊपर की साइड से हम लोग इसको बंद करने वाले हैं, मतलब पूरा पूरा कवर करेंगे चारों ओर की तरह। यहाँ पे भी चार चार ब्लॉक, मतलब चार चार का ही एक बाउंड्री खड़ी करेंगे और एक सॉरी पिलर बाउंड्री क्या बोल रहा हूँ मैं, कभी कभी कुछ भी बोल देता हूँ। तो अब इनको भी आपस में हम लोग करेंगे कनेक्ट, क्योंकि कनेक्ट करे बिना हम लोग यहाँ पे छत वगैरह नहीं बना सकते। और छत बनाने के बाद भी बहुत सारा काम है। देखो मुझे लगा ही था कि वुड कम पड़ेगी और वही होने वाला है। I think अपने को वुड कम पड़ने वाली, क्योंकि अभी मेरे को नीचे भी सारा का सारा वुड से ही कवर करना था, ताकि हम लोगों का मतलब थोड़ा अच्छा लगेगा यार। ऐसा बेकार सा घर बना क्या फ़ायदा। एंड अगर कभी फ्यूचर में मेरे को मिल गया चेरी बायोम तो हम लोग शिफ्ट कर देंगे सब कुछ चेरी बायोम से, भाई फिर ये बहुत प्यारा लगेगा, मजाक नहीं कर रहा। अभी तो ये ऐसा लग रहा है बट चेरी बायोम से बहुत प्यारा लगता है।
इतना काम हो चुका है। अब नीचे की तरफ हम लोग यहाँ पे सारे में जितनी भी हमारी डर्ट है एक एक ब्लॉक डर्ट को हटा देंगे। एंड यहाँ पर हम लोग सारा का सारा वुड लगाने वाले, ताकि जो अपना फ्लोर होगा वो वुडन फ्लोर लगे और देखने में अच्छा लगे। तुम लोगों को जैसा रखना चाहो वैसा रख सकते हो, चाहो तो डर्ट का भी रख लो, कोई इतनी बड़ी इशू नहीं, बट मैं तो इसलिए बना रहा हूँ ताकि अच्छा लगे देखने में। और ये मेरी सीरीज़ है तो देखो सीरीज़ के अंदर सब कुछ बेकार अच्छा नहीं लगता, हर चीज़ यार अच्छे से प्रोफेशनल टाइप बनानी पड़ती है, तब सीरीज़ सीरीज़ में मज़ा आता है। और देखो तुम्हारा भाई तो वैसे ही प्रोफेशनल के मामले में बहुत ज़्यादा लेजेंड आदमी है। और देखो Minecraft खेलते हुए काफ़ी टाइम हो गया है मुझे, तो इतना तो देखो बनता है। और यहाँ पर रात हो गई थी तो मैंने बेड यहीं पे लगा लिया था। उसके बाद और मैंने बनाया यहाँ पे थोड़े बहुत ब्लॉक एंड उनको फटाफट से लगाना स्टार्ट कर दिया। अब अपना जितना भी नीचे का एरिया था ये सारा का सारा एरिया हमारा कंप्लीट हो चुका है एंड कोई इशू नहीं है। अब देखो क्या प्यारा लग रहा है, लिटरली कितना प्यारा लुक आ रहा है। और सुबह भी हो चुकी है, हम लोग सो भी गए एंड यहाँ पर स्केलेटन आने स्टार्ट हो गए। तो मैंने कहा चलो यार तुम लोग स्केलेटन क्या कर लोगे। तो इस टाइप का अपना पूरा का पूरा एरिया लग रहा है। तुम लोगों को कैसा लग रहा है नीचे कमेंट करके बताना। अब अपने को और ज़्यादा स्टोन की ज़रूरत होने वाली है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो भी मैं लगाऊंगा। तो चलो फटाफट से सारा का सारा काम निपटाते हैं एंड चल जल्दी तुम लोगों को दिखाते हैं कैसा लगने वाला है।
तो गुड मॉर्निंग गाइस, हम लोगों ने बहुत सारा अपना घर अभी तक कंप्लीट कर लिया है। एंड देखो भाई इस टाइप का अभी तक कुछ लग रहा है। मैंने यहाँ पे भी सेम जैसे अंदर मैंने वॉल वगैरह क्रिएट करी थी, सेम वैसे ही बाहर भी बना दी। एंड यहाँ पे हम लोग अपनी फार्मिंग वगैरह कर सकते हैं। ऊपर की साइड हम लोग यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं सेम ऐसे ही लगाने वाला हूँ। एंड यहाँ पे मैं एक एक ब्लॉक छोड़ूंगा ताकि यहाँ पे हम लोग लगा सके
एक एक ग्लास, और ग्लास से हमारी विंडो बन जाएगी, तो ये भी काफ़ी सही होगा। अब यहाँ पे मेरे बहुत सारी चीज़ें कमी पड़ रही थी, तो वो सारी चीज़ें मैं फटाफट से कलेक्ट करता हूँ। अपने पास स्टोन वगैरह तो बट सैंड वगैरह भी लानी है, बहुत सारे काम है, तो सारे काम निपटाता हूँ झट से तुम लोगों को घर दिखाता हूँ हम लोग फटाफट से रेडी करके कैसा लगता है।
तो ऑलराइट गाइस, हम लोगों ने अपना बहुत सारा घर कंप्लीट कर लिया है। ऊपर की तरफ अब सिर्फ हम लोगों को दो फ्लोर बनाने, मतलब एक फ्लोर बनाना है, तो उसके लिए फटाफट से काम कंप्लीट करते हैं। और ऊपर की तरफ मैं स्टोन की अपने पूरे घर पे झोपड़ी टाइप बनाने वाला हूँ, ताकि अच्छा लगे लुक वाइज, देखने में लुक अच्छा है। तो फटाफट से ये कंप्लीट करते हैं। एंड तुम लोग देखो भाई कितना प्यारा, ये मैं तुम लोगों के सामने कंप्लीट करूंगा, क्योंकि मुझे पता है तुम लोग अगर ये घर बनाने लग गए तो फिर तुम लोग बोलोगे अमफरन भाई तुमने ऐसे कैसे बनाया। तो मैं ये चाहता हूँ तुम लोग सीख लो भाई जो भी चीज़ें तुम लोगों को, अगर तुम लोग कभी सर्वाइवल सीरीज स्टार्ट करते हो तो देखो अगर तुम लोग इस तरफ खड़ा होकर लगाओगे तो इस तरफ को लगेगा और इस तरफ कभी भी झोपड़ी बनी नहीं सकती। तो इसको हम लोगों को वापस से काटना पड़ेगा। इसको काटने के बाद में हम लोग दूसरी साइड से लगाएंगे।
तो यहाँ पर भैया स्टार्ट हो चुका है हमारा काम, फटाफट से हम लोग लगाते हैं। और यहाँ पे भाई देखो जिस भी जगह तुम लगाओगे तुम्हें हर जगह ब्लॉक तो लगा के करना पड़ेगा। SURVIVAL SERIES में ये दिक्कत है, अगर क्रिएटिव हो तो तुम लोग उड़ के पूरा घर बना सकते हो, बट SURVIVAL SERIES में ना तो तुम्हारे पास रिसोर्सेज होने वाले, ना तुम लोग उड़ सकते, और अगर गिरे तो भी मरे, तो बहुत रिस्क होता है। बट क्या करना, एक रहने के लिए अपना घर तो बनाना है, तो इस टाइप तुम लोगों को सब कुछ कंप्लीट करना है। एंड यहाँ पे भैया मैं एक एक ब्लॉक और लगा लेता हूँ, क्योंकि भाई वो क्यों लगाना है, एक ब्लॉक यहाँ पे वुड का ज़रूर लगाना होता है इसके पीछे। उसका कारण ये होता है, अब जो हम लोग दूसरी लगाएंगे झोपड़ी के लिए अपनी आ, मतलब सीढ़ी, तो वो इस टाइप से इन वाले ब्लॉक के ऊपर लगेगी। तो इस तरह से भाई यहाँ पे हम लोग अपनी पूरी झोपड़ी क्रिएट कर सकते हैं। एंड अब हम लोग ऐसे ही सेम दूसरी तरफ जाएंगे एंड ऐसे ही सेम कंप्लीट करेंगे। तो फटाफट से मैं कंप्लीट करता हूँ उसको एंड दिखाता हूँ कैसा लुक आ रहा है।
वेल तो गाइस 90% अपना घर कंप्लीट हो चुका है, तुम लोग यहाँ पे देखो। बट अब यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ सारे के सारे ग्लासेस, एंड जिस तरह मैंने इधर लगाए देखो यहाँ पे मैं इसको सारा का सारा स्टोन से कवर करने वाला हूँ। एंड यहाँ पर भी स्टोन से, यहाँ पे मैं बालकनी बना दूंगा बाद में, बट अभी मेरा बनाना कोई इरादा नहीं है, वो मैं बाद में बना लूँगा। बट अभी के लिए हम लोगों को सिर्फ अपने रहने के लिए घर कंप्लीट करना है जो कि देखने में अच्छा लगे। तो यहाँ पे मैं गलती से नीचे गिर गया था। अब यहाँ पे मैं फटाफट से लेता हूँ सारी की सारी स्टोन, मतलब सॉरी सैंड, सैंड से मैंने बना लिए काफ़ी सारे ग्लासेस। और देखो इस टाइप से अपना घर लग रहा है, मैं तुम लोग एक बार दूर से लुक दिखाता हूँ। तो इस तरह से अपना घर लग रहा है। बट अभी इसमें कुछ कमी है, और वो कमी है भैया बालकनी की। तो बालकनी हम लोग फटाफट से कंप्लीट करेंगे एंड जल्दी जल्दी मैं दिखाता हूँ, और मतलब अब पूरा का पूरा फाइनल ही करता हूँ घर को, पूरा फाइनल करके घर को तब तुम लोगों को दिखाता हूँ।
तो ऑल राइट गाइस, घर अपना कंप्लीट हो चुका है। एंड मैंने क्या करा है देखो यार, मैंने विलेजर्स के यहाँ पे कर लिया है, मतलब डाका डाल लिया एक तरीके से। जितने भी उनके पास भाई वीट था वो सारा मैंने ला के अपने आंगन में रख दिया है। इसका मतलब मेरे को अब खाने की कमी नहीं है, समझ लो मैंने स्टोर कर रखा है। उसके बाद इधर हम लोग करेंगे थोड़ी बहुत फार्मिंग, एंड उसके साथ साथ हम लोगों ने ऊपर घर पे भी बना दिया एक पूरा का पूरा हिसाब। एंड कैसा लग रहा है नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना।
तो इस टाइप का था हमारी SURVIVAL SERIES, यानी फर्स्ट ही SURVIVAL SERIES में हमारा बनाया हुआ फर्स्ट इतना प्यारा घर।
एंड लिटरली तुम लोग इस घर का लुक देखो कितना प्यारा लुक आ रहा है। तुम लोगों को कैसा लगा घर मुझे कमेंट करके बताना। देखो मुझे तो बड़ा प्यारा लग रहा है। एंड अब ये सारा सामान तो मैं नेक्स्ट सीरीज में इधर से उधर शिफ्ट करूंगा, और मुझे बहुत सारा आयरन भी चाहिए तो उसके लिए माइनिंग करनी पड़ेगी, जो हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में करने वाले हैं। आज के एपिसोड में इतना ही। होप तुम लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके जाना गाइस, चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। एंड मैं भी चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी अतरंगी और फाड़ू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, लव यू ऑल। और सब्सक्राइब जरूर से कर लो, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में तुम लोगों को ऐसे ही Minecraft की सीरीज़ मिलने वाली है।